दोस्तों स्वागत है आप सभी का। तो हमारे यहाँ मोबाइल का मार्केट बहुत ज़्यादा है और रिसेंटली एक रिपोर्ट आया था जहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अगले कुछ साल तक बहुत ज़्यादा मोबाइल का मैन्युफैक्चरिंग होने वाला है। तो दोस्तों अब तो 5G technology की भी बात की जा रही है, मतलब ये जो स्टॉक मैं आपको बताने वाला हूँ देश की एकमात्र कंपनी है जो कि इतना ज़्यादा लार्ज स्केल में मोबाइल का मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्च 2021 में कंपनी ने लगभग 160 करोड़ का नेट प्रॉफिट दिया था। उसके पहले कंपनी की प्रॉफिट 120 करोड़ की थी, उसके पहले 63 करोड़ की, यानी कंसिस्टेंटली इस कंपनी का परफॉर्मेंस डे बाय डे बेहतर हो रहा है। तो दोस्तों कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा है, कंपनी अच्छे से ग्रो कर रही है, कई बड़े डेवलपमेंट भी कर रही है। तो फ्रेंड जो कंपनी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ये जो कंपनी है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लेनोवो जो है मैन्युफैक्चरिंग पोर्टफोलियो को अपना इंडिया में और ज़्यादा बढ़ाने वाला है, एक्सपेंड करने वाला है। और, अ, मोटोरोला करके जो कंपनी है, जो कि लेनोवो ग्रुप की कंपनी, आप देख सकते हैं कि in addition smartphone Motorola is now locally manufacturing but in partnership with Dixon Technology in Noida. तो दोस्तों डिक्सन टेक्नोलॉजी है वो स्टॉक जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं और बहुत ज़्यादा मतलब इस कंपनी के पास अच्छा खासा कंट्रैक्ट का ऑर्डर भी मिल रहा है। तो देख सकते हैं कि ग्लोबल टेक्नोलॉजी कंपनी लेनोवो जो है significantly, significantly expanding its local manufacturing portfolio in India. तो इसके लिए भारत की जो कंपनी है डिक्सन टेक्नोलॉजी, चूँकि दोस्तों ये कंपनी कंट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर के तौर पर काम करती है और पहले भी इन्होंने कई बड़े कंपनीज के साथ इनका, अ, जो है टाई अप भी हुआ है। तो एक बड़ा डेवलपमेंट है। और आत्मनिर्भर भारत की यदि बात की जाए, जो गवर्नमेंट, अ, गवर्नमेंट का जो मिशन है उसको लेकर के ये कंपनी बहुत तेजी से। तो दोस्तों रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने भी कहा था कि इंडिया जो है मतलब वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल में यहाँ से मोबाइल का, स्मार्टफोन का एक्सपोर्ट कर रहा है। कुछ समय पहले तक हम क्या थे कि स्मार्टफोन का इंपोर्ट करते थे, अब एक्सपोर्ट कर रहे हैं और 5G technology के आ जाने के बाद अच्छा खासा इसका मार्केट भी देखा जा रहा। तो फ्रेंड जो स्टॉक मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ देख सकते हैं डिक्सन टेक्नोलॉजी लिमिटेड है। तो दोस्तों अगर मैं कैंडल स्टिक पैटर्न से आपको 3 महीने का चार्ट दिखाऊं तो ये देख सकते हैं लगातार गिरावट आया और आज की ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक 4000 के ऊपर, मतलब एक इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल कहा जाता है इसके ऊपर। अभी भी देखा जाए तो जो स्टॉक 4646 के प्राइस पर मिल रहा था कहीं ना कहीं बड़े गिरावट पे देखा जा रहा है। तो एनुअली कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी है। अगर आप नेट प्रॉफिट, मैं दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स को, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स में जो जून के नंबर्स आए थे काफ़ी अच्छे नंबर्स कहेंगे हम। दोस्तों इस जून के नंबर को कंपेयर करने वाले हैं पिछले साल से, तो वहाँ से आपको एक अच्छा खासा ग्रोथ देखा जा रहा है। अगर आप कंपनी के टोटल नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो 18 करोड़ का इन्होंने जून के तिमाही में प्रॉफिट दिया था, उसके पहले 1.6 करोड़ के आसपास की कंपनी की प्रॉफिट थी। तो कंपनी के पास अच्छा खासा ग्रोथ दिखा जा रहा है। पिछले एक साल में 142% का रिटर्न दे चुका है ये कंपनी। और छः महीने की बात किया जाए तो रिटर्न कुछ भी नहीं है, तीन महीने की बात भी किया जाए तो कुछ भी रिटर्न नहीं, और एक महीने की बात किया जाए तो 11% का नुकसान। यानी मैं कह सकता हूं दोस्तों कि अगर आज आप स्टॉक बाई कर रहे हैं तो पिछले छः महीने की वैल्यूएशन पे इस स्टॉक को बाई कर रहे हैं, तो एक अच्छी कंपनी। और इसके अंदर अगर आप होल्डिंग की बात करते हैं तो प्रोमोटर की होल्डिंग 35% है, म्यूचुअल फंड की भी होल्डिंग 8.89 है और साथ में एफआईआई की होल्डिंग nine point nineteen point eight five. तो दोस्तों एफआईआई की होल्डिंग बहुत कम मार्जिनल बढ़ी है, कोई बहुत ज़्यादा हम नहीं कहेंगे। और प्रोमोटर की होल्डिंग की बात किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोमोटर की होल्डिंग भी बहुत मार्जिनल चेंज हुई है, तो कोई प्रोमोटर की होल्डिंग में बहुत बड़ा हम उतार चढ़ाव नहीं देख रहे। लेकिन मैं कह सकता हूं कि एक ऐसा स्टॉक जिसको लंबी अवधि में अगर इन्वेस्टमेंट किया जाए तो डिक्सन टेक्नोलॉजी एक ऐसा शेयर है जिसके ऊपर ज़रूर फोकस करना चाहिए। एक अच्छे स्टॉक के साथ जो फ़ायदा होता है वो ये कि शेयर अगर गिर भी जाते हैं तो रिवाइवल होने के चांसेस उस स्टॉक में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब दोस्तों अगर डिक्सन टेक्नोलॉजी की बात किया जाए तो ये एक ऐसी कंपनी है जो कि मोबाइल के अलावा जो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक का मार्केट है वहाँ पर प्रेजेंस है। मतलब कंपनी एलईडी टीवी बनाती है। होम अप्लायंसेस सेगमेंट की बात की जाए तो इनके पास वॉशिंग मशीन, लाइटिंग प्रोडक्ट्स की बात किया जाए तो एलईडी बल्ब्स का इनके पास है। मोबाइल फ़ोन्स, स्मार्टफोन्स कंपनी बनाती है, मेडिकल इक्विपमेंट ये कंपनी बनाती है, रिवर्स लॉजिस्टिक्स पे है और मोबाइल फ़ोन में इस कंपनी का प्रेजेंस है। तो एक बेहतरीन कंपनी जो कि इन्वेस्टमेंट के लिए हम अच्छा कह सकते हैं। तो फ्रेंड ये जो कंपनी है ब्रांड बिहाइंड ब्रांड के मोटो पर काम करती है। और अगर आप मार्केट कैप की बात करते हैं तो 23,726 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है और ये कंपनी के पास रिटर्न ऑन इक्विटी भी ठीक ठाक है। डेट की बात किया जाए तो 151 करोड़ का इस कंपनी का मतलब डेट कोई बहुत बड़ा इशूज़ अब तक कंपनी के पास नहीं है। हाँ ये ज़रूर है कि इंडस्ट्रीज़ के पीस से स्टॉक का पीस आपको ज़्यादा मिलेगा, प्राइस टू अर्निंग इस स्टॉक का ज़्यादा है क्योंकि कंपनी बहुत अच्छी है। तो, तो दोस्तों जिस सेक्टर से, जिस इंडस्ट्री से कंपनी आ रही है वहाँ पर ग्रोथ की बहुत संभावना है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे कंपटीटर है जिसमें आपको नाम दिखाई देगा मेर्क इलेक्ट्रॉनिक, बीपीएल, शार्प। हालांकि इन कंपनी का डिक्सन के साथ आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं क्योंकि डिक्सन बहुत बड़ी कंपनी है। क्वार्टरली रिजल्ट्स मैंने आपको बताया, साल दर साल प्रॉफिटेबिलिटी की बात करते हैं तो पिछले पाँच साल में 36%, तीन साल में 38% और बहुत अच्छी बात है कि कंपनी का सेल्स का ग्रोथ भी देखा जा रहा है। मतलब कंपनी के पास सेल्स है, प्रॉफिट और रिटर्न ऑन इक्विटी, इन तीनों का कॉम्बिनेशन देखते हैं तो बहुत बेहतर देखने को मिलता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक कीजिएगा, तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।